गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सिविल थर्ड ईयर के टॉस सब्जेक्ट की यूनिट टू के topic calculation of slope and deflection in simply supported loaded with uniformly distributed load के मेथड को डिस्कस करेंगे। तो इसके अंदर फर्स्ट मेथड आता है आपका बाय डबल इंटीग्रेशन मेथड। यहाँ पर ये आपको एक डायग्राम दिखाई दे रहा है जिसमें ये ए बी आपका एक Simply Supported Beam है और इस पर एक डब्ल्यू इंटेंसिटी का यूडीएल लगा हुआ है। जैसा कि इसमें ये जो नीचे डॉटेड लाइन है ये इसके डिफ्लेक्शन डायग्राम को शो कर रही है। तो इसमें आपको दिखाई दे रहा है कि मैक्सिमम डिफ्लेक्शन जो होगा इसका वो सेंटर पर होगा, यानी एल बाई टू डिस्टेंस पर होगा। तो हम यहाँ देखते हैं कि ए और बी पॉइंट पर हमारी Slope होंगी। ए पॉइंट पर थीटा ए Slope होगी और बी पॉइंट पर थीटा बी Slope होती है। तो इसको हमें सॉल्व करने के लिए जो हमारा Simply Supported Beam है उसके कहीं पर भी हमने ए सपोर्ट से एक्स डिस्टेंस पर एक सेक्शन ले लिया। यहाँ पर ये सेक्शन आपको ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इस एक्स सेक्शन पर हम लेफ्ट पार्ट को कंसीडर करते हुए इस एक्स सेक्शन पे बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन लिखेंगे जो कि हमारी होगी M x is equal to R A x minus W x square by two. इसके बाद आप सबको पता है कि E I D square Y by D x square is equal to M होता है। तो यहाँ पर हम एम की वैल्यू जो हमने अभी निकाली है उसे पुट कर देंगे। तो E I D square Y by D x square is equal to हो जाएगा हमारा W L by two X minus W x square by two. हम इसका एक बार इंटीग्रेशन करेंगे तो इंटीग्रेशन करने पर हमें जो इक्वेशन मिलेगी वो होगी हमारी E I D Y by D x equal to W L by two और एक्स का इंटीग्रेशन होगा हमारा x square by two minus W by two और एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन करेंगे तो हमारा आएगा x cube divided by three plus एक कांस्टेंट आ जाएगा यहाँ पर सी वन। ये हमारी हो गई इक्वेशन नंबर ए। यहाँ पर जैसा कि डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा है कि डायग्राम जो है हमारा वो सिमेट्रिकल डायग्राम है। इसके कारण x बराबर L by two पर x equal to L by two पर dy by D x की वैल्यू हमारी जीरो होगी।
जब हम इस इक्वेशन ए में dy by D x को जीरो पुट करेंगे और x बराबर एल बाई टू पुट करेंगे तो हमें c1 की वैल्यू मिलेगी minus W L cube divided by twenty four. हम यह c1 की वैल्यू इक्वेशन ए में रख देंगे, तो जिससे हमें ये वाली equation E I D Y by D x equal to W L by four x square minus W x cube upon six minus W L cube divided by twenty four मिलेगा। ये हमारी इक्वेशन नंबर बी है जिसे हम Slope इक्वेशन बोलेंगे, और इस इक्वेशन में आप x की किसी भी वैल्यू के लिए उस जगह पर Slope की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर डायग्राम के लिए। अब हम इस इक्वेशन बी को वापस से एक बार इंटीग्रेट करेंगे, इसीलिए इस मेथड को हम डबल इंटीग्रेशन मेथड बोलते हैं, क्योंकि हम इसमें जो हमारी इक्वेशन है उसको दो बार इंटीग्रेट करते हैं। तो इससे जो हमें इक्वेशन मिलती है वो हमारी होती है E I Y equal to W L by four x cube upon three, W by six और एक्स क्यूब का जब आप इंटीग्रेशन करेंगे तो x four divided by four minus W by twenty four into L cube constant है आपका, और एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं इसलिए यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी आपकी एक्स, एक नया कांस्टेंट आएगा यहाँ पर सी टू। इस इक्वेशन में हमें पता है कि x की value x equal to zero पर, क्योंकि यहाँ पर एक सपोर्ट लगा हुआ है इसलिए इस जगह पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू y की वैल्यू जीरो होगी। तो यहाँ पर हम जब इक्वेशन नंबर c के अंदर x और y की वैल्यूज को पुट करेंगे तो हमें c2 की वैल्यू जीरो मिलेगी, और जब हम इस c2 की वैल्यू जीरो को इक्वेशन c में प्रोवाइड करेंगे तो हमें इक्वेशन मिलेगी E I Y equal to W L by twelve x cube minus W by twenty four x four minus W L cube divided by twenty four into x. ये हमारी इक्वेशन डी है जिसे हम डिफ्लेक्शन इक्वेशन बोलेंगे। तो हम यहाँ पर इक्वेशन नंबर बी और इक्वेशन नंबर डी से इस डायग्राम में कहीं पर भी Slope और डिफ्लेक्शंस की वैल्यू को निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर हम x बराबर जीरो पर x बराबर जीरो पर Slope निकालेंगे तो हमें यह Slope A पॉइंट पर मिलेगी, जिसकी वैल्यू हमारी आएगी I A equal to minus W L cube divided by twenty four E I. इसी तरीके से हम इक्वेशन डी में से अगर डिफ्लेक्शन निकालना चाहते हैं तो x बराबर एल बाई टू पर हमें मैक्सिमम डिफ्लेक्शन C बिंदु पर मिलेगा, जिसकी वैल्यू हमारी Y C equal to minus five upon three eighty four W L four upon E I होगी। इसी तरीके से डबल इंटीग्रेशन मेथड के अलावा हम इसको बाय एरिया मोमेंट मेथड के थ्रू भी सॉल्व कर सकते हैं। तो एरिया मोमेंट मेथड के अंदर हम Slope और डिफ्लेक्शन की वैल्यू निकालने के लिए इसका जो भी हमारे पास डायग्राम है इसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ड्रॉ करेंगे। तो ये इसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम होगा जिसकी मैक्सिमम ऑर्डिनेट की value W L square by eight होती है। अब यहाँ पर एरिया मोमेंट मेथड के अंदर जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम है इसके एरिया से हम लोग Slope की वैल्यू निकालते हैं और ए इंटू एक्स को यूज में लेते हुए हम उससे डिफ्लेक्शन निकालते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो है आपका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का अगर आप एरिया लेते हैं इस तरीके से, अगर हमारा एरिया आता है जिसकी ये वाली लेंथ अगर बी है और हाइट एच है तो इसका जो एरिया निकलता है वो होता है आपका two by three B H. और इसके सीजी की डिस्टेंस एन पॉइंट से, एन पॉइंट से अगर हम यहाँ तक सीजी की डिस्टेंस लेते हैं तो वो होती है फाइव बाई एट बी। यहाँ पर एरिया मोमेंट मेथड के अंदर जो थीटा बी ए बी यहाँ पर इसकी वैल्यू होती है आपकी theta B minus theta A जो होती है हमारी one upon E I summation. यहाँ पर हम बाउंड्री कंडीशंस में जो लोअर और अपर वैल्यूज रखेंगे वो बी टू ए, एरिया कहाँ से कहाँ तक लेंगे हम, बी से ए तक का। तो इसके अंदर हम जो ए पॉइंट है वो ऐसा चूज करेंगे, इन दोनों में से थीटा बी और थीटा ई में से एक पॉइंट ऐसा चूज करेंगे जिस पर Slope की वैल्यू हमारी जीरो हो, ताकि अगर हमारी थीटा ए की वैल्यू जीरो होगी तो हमें थीटा बी की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। इसी तरीके से डिफ्लेक्शन निकालने के लिए dB minus D A is equal to one upon E I summation B to A A X bar. तो यहाँ पर भी हम अगर डी ए की वैल्यू को डी ए एक ऐसा पॉइंट लेंगे जिस जगह पर हमारा जो डिफ्लेक्शन है वो जीरो होगा, तो हमें जो डिफ्लेक्शन मिलेगा वो सिर्फ एक पर्टिकुलर बी पॉइंट पर जो डिफ्लेक्शन हो रहा है उसी की वैल्यू मिलेगी। तो इसी को हम यूज करते हुए यहाँ पर इस क्वेश्चन को करेंगे। तो इस क्वेश्चन में आपको दिखाई दे रहा है कि जो ए पॉइंट है इस पर हमारी जो डिफ्लेक्शन की वैल्यू है वो जीरो है और सी पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू मैक्सिमम है। तो जो हम एरिया काम में लेंगे वो ए से सी के बीच में जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का एरिया है उसे काम में लेंगे, जिसकी वैल्यू हमारी होगी two by three B into H. यहाँ पर बी की वैल्यू एल बाई टू हो जाएगी और एच की वैल्यू आपकी W L square by eight हो जाएगी। इसलिए आपके एरिया की वैल्यू यहाँ पर two by three into L by two into W L square by eight होगी।
इसी तरीके से यहाँ पर अगर आप CG देखें तो A से इस बेंडिंग मोमेंट डायग्राम की जो हमने लिया है उसके CG की डिस्टेंस x बार है और उसकी वैल्यू कितनी होगी आपकी five by eight into B और यहाँ पर b कितना है आपका L by two, इसलिए x बार हमारा हो जाएगा five by eight into L by two. तो जब हम यहाँ पर इसका एरिया निकालेंगे ए टू सी तो हमारा कितना आ गया ये minus W L cube divided by twenty four. और जब हमने summation A to C A X bar निकालेंगे तो एरिया की वैल्यू हमारे पास है, एक्स बार की वैल्यू हमारे पास है, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस का five upon three eighty four W L four. अब यहाँ पर theta A to C equal to आपका हो जाएगा A upon E I. A की वैल्यू यहाँ से रख देंगे हम लोग और डिवाइडेड बाय ई आई कर देंगे तो हमें यह क्या मिल जाएगी, ए पॉइंट पर Slope मिल जाएगी। इसी तरीके से जब हम सी पॉइंट पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू निकालेंगे तो डिफ्लेक्शन बराबर हमारा हो जाएगा A X bar divided by E I. A X bar की वैल्यू हमने यहाँ पर ये निकाली हुई है और इसको डिवाइडेड बाय ई आई कर देंगे तो ये हमारी सी पॉइंट पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू निकल जाएगी। इसके अलावा थर्ड मेथड जो होता है आपका वो होता है मिकाले मेथड। तो मिकाले मेथड की हेल्प से भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। मिकाले मेथड के अंदर हम ए से जो हमारा बी सपोर्ट है उसके जस्ट लेफ्ट में एक सेक्शन लेंगे और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपकी एक्स हो जाएगी और इस सेक्शन पर हम लेफ्ट पार्ट को कंसीडर करते हुए मोमेंट की इक्वेशन को लिख लेंगे। उसके बाद ये जो मैकाले मेथड होता है ये भी आपका एक डबल इंटीग्रेशन मेथड का ही एडवांस फॉर्म है और इसके अंदर हम सबसे पहले E I D square by by D X square is equal to M रखते हैं। यहाँ पर जो एम की वैल्यू हम रखेंगे तो एम की वैल्यू के अंदर हम जो फर्स्ट वाला W L by two into X है आपका, यानी कि डब्ल्यू एल बाई टू क्या है आपका, रिएक्शन के कारण जो हमारा मोमेंट आ रहा है, तो उस जगह पर एक डॉटेड लाइन बनाएँगे जिसे मैकाले लाइन बोलते हैं। और इसके अंदर जब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो इंटीग्रेशन के लिए जो कॉन्स्टेंट्स आएँगे आपके वो मिकाले लाइन से हमें जस्ट लेफ्ट में ही लिखने हैं। तो पहले हम एक बार इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें इससे Slope इक्वेशन मिलेगी, इसी का अगेन इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें डिफ्लेक्शन इक्वेशन मिलेगी। अब यहाँ पर C1 और C2 constants की वैल्यू निकालने के लिए हम कंडीशंस रखेंगे तो हमें पता है कि x बराबर जीरो पर सपोर्ट लगा हुआ है, इसलिए यहाँ पर डिफ्लेक्शन की वैल्यू जीरो होगी। और x बराबर जब हम जीरो लेंगे तो ये जो हमारी डिफ्लेक्शन इक्वेशन है इसमें से सिर्फ हम मिकाले लाइन का जो फर्स्ट वाला पार्ट है वही काम में लेंगे।
तो जब हम इसे यहाँ पर रखेंगे तो हमें C2 की वैल्यू जीरो फाइंड आउट हो जाएगी। उसके बाद x बराबर L पर भी हमारा, यानी B point पर भी हमारा सपोर्ट है, तो उस जगह पर भी डिफ्लेक्शन की वैल्यू हमारी जीरो होगी। तो जब हम x बराबर L पर y बराबर जीरो पुट करेंगे वापस से डिफ्लेक्शन इक्वेशन के अंदर, तो इस कंडीशन में क्योंकि हमारा सेक्शन B point के जस्ट लेफ्ट में है तो ये पूरा सेक्शन काम में आ रहा है, इसलिए हम इस डिफ्लेक्शन इक्वेशन को पूरा काम में लेंगे। और इससे जब हम कांस्टेंट की वैल्यू निकालेंगे तो हमारे W1 constant की जो C1 constant है उसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस का W L four divided by twenty four. C one और C2 constants की वैल्यू को हम इक्वेशन एक और दो में पुट कर देंगे तो हमें Slope और डिफ्लेक्शन इक्वेशंस मिल जाएंगी। तो आप इन तीनों मेथड्स में से कोई भी मेथड अप्लाई करके इस तरीके के क्वेश्चंस को कर सकते हो। Thank you.